नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सब लोगों का हमारे बेहतरीन चैनल Team Arpit के ऊपर। सो, आज हमारा पहला वीडियो सेशन आ रहा है, that is DAY 1 for trigonometry और CDS AFCAT and INET. So my name is Arpit Chaudhary and I am your defence mentor. तो आपको आज मैं trigonometry के बारे में कुछ बेसिक कंसेप्ट्स और बेसिक प्री रिक्विजिट्स आपको मैं सिखाऊंगा, बिकॉज जब भी हम trigonometry की बात करते हैं कंसेप्ट क्लैरिटी ज़्यादातर केसेस में होती है क्वेश्चंस से, ठीक है। तो हम लोग क्वेश्चंस भी आने वाले लेक्चर्स के अंदर डिस्कस करेंगे। तो आज हम पहले बेसिक कॉन्सेप्ट्स मैं आपको करा देता हूं और एक क्विक रिवीजन भी करा देता हूं, क्योंकि आपने क्लास टेंथ के अंदर पढ़ी थी trigonometry, हो सकता है उसके बाद आपने मैथमेटिक्स परस्यू किया, हो सकता है नहीं परस्यू किया। तो आइए जानते हैं कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में। सबसे पहले trigonometry की जब मैं बात करता हूं, हमारे दिमाग में क्या आती है चीज कि एंगल्स। तो एंगल्स अब मापे कैसे जाते हैं, system of measurement of angles, ये कोई नहीं पढ़ाता, आपको पढ़ना बहुत जरूरी है पर, ठीक है जी। System of measurement of angles, ठीक है। हमारे पास मेजरमेंट एंगल को करने के लिए ना तीन तरीके के मेजरमेंट्स होती हैं। पहली कौन सी होती है, सेक्साजेसिमल या फिर डिग्री मेजर, इसको इंग्लिश सिस्टम बोलते हैं। ये क्या मेजर होता है, आप डेफिनेशन रीड आउट कर सकते हैं। ये जो मेजर है ना, ये क्या कहता है आपका कि एक राइट एंगल है ना मेरे पास, अगर एक 90 डिग्री एंगल है, ठीक है जी, अगर ये मेरे पास 90 डिग्री का एंगल है, ठीक है, तो मैं इसको 90 पार्ट्स के अंदर तोड़ सकता हूं। मतलब ये 90 डिग्री एंगल है तो इसको 90 पार्ट्स इक्वल पार्ट्स के अंदर मैं तोड़ सकता हूं। एक राइट एंगल को मैं 90 इक्वल टुकड़ों के अंदर जोड़ सकता हूं, जहां पे एक टुकड़े की वैल्यू कितनी है, एक डिग्री है, एक टुकड़े की वैल्यू कितनी है, एक डिग्री है। ऐसे ही 90 टुकड़ों के अंदर मैं एक राइट एंगल को तोड़ देता हूं, एक राइट एंगल मेरा 90 टुकड़े बन गया, दैट इज 90 डिग्री। एक डिग्री की वैल्यू 60 मिनट्स के बराबर भी होती है, ठीक है जी। एंगल को हम लोग मिनट्स और सेकंड में भी मापते हैं, ठीक है। तो 1 degree is equal to 60 minutes होता है and 1 minute is equal to 60 seconds भी होता है, ठीक है जी। तो इंग्लिश सिस्टम हम लोग मैथमेटिक्स के ज्योमेट्री सेक्शन के अंदर अडॉप्ट करते हैं। Second one is centesimal system. अब ये फ्रेंच सिस्टम है, ये होता है ग्रेड्स में मापा जाता है। कैसे मापा जाता है, ग्रेड्स के अंदर। अब ये ग्रेड्स का क्या चक्कर है, ये एक राइट एंगल को 100 टुकड़ों के अंदर बांटता है। क्या, एक राइट एंगल को 100 टुकड़ों के अंदर बांटता है, ठीक है जी। One right angle is equal to 100 grades, ठीक है जी। One right angle is equal to 100 grades के बराबर होता है। और 1 ग्रेड के अंदर कितने मिनट्स होते हैं बेटे, 100 मिनट होते हैं, और एक मिनट के अंदर 100 सेकंड होते हैं। जैसा राइट एंगल हमारे पास सेक्साजेसिमल के अंदर राइट एंगल 90 डिग्री के अंदर होता है, उसके अंदर एक डिग्री 60 मिनट के बराबर होता है और एक मिनट 60 सेकंड के बराबर होता है। सेंटेसिमल सिस्टम के अंदर आपका क्या होता है कि एक राइट एंगल जो है ना वो 100 ग्रेड्स के बराबर होता है, 100 टुकड़े होते हैं और एक, एक टुकड़े को एक ग्रेड बोलते हैं। एक ग्रेड के अंदर 100 मिनट होते हैं और एक मिनट के अंदर 100 सेकंड्स होते हैं।
चलिए then comes the circular system. हम लोग ट्रिगो के अंदर सर्कुलर सिस्टम का इस्तेमाल करने वाले हैं। Trigonometry के अंदर वी यूज सर्कुलर सिस्टम या फिर रेडियन सिस्टम। ये क्या कहता है? ये कहता है वन रेडियन जो होता है ना, एक रेडियन, ये कुछ नहीं है बेटे, it is the angle subtended by the arc at the centre of the circle whose length, whose length is equal to the radius of the circle. अगर ये सपोज करो ये रेडियस ऑफ द सर्कल है, यहां पे जो एंगल सबटेंड हो रहा है ये वन रेडियन होगा। कब? जब ये जो एल है, ये आर्क है ना, ये आर्क, इसकी लेंथ भी रेडियस ऑफ द सर्कल के ही बराबर होगी। तो ये क्या होता है, ये एक बीच के अंदर जो सेंटर पे एंगल सबटेंड हो रहा है वो वन रेडियन होगा। कब वन रेडियन होगा? बीच के अंदर, जब इसका रेडियस और इस लेंथ की आर्क आपस में बराबर होगी। तो it is the angle which is subtended by the arc whose length is equal to radius of the circle at the center of the circle O. ठीक है जी, अंदर तो ये वन रेडियन होगा। In this system, angle is measured in radian. A radian is the angle subtended at the center of a circle by an arc whose length is equal to the radius of the circle. ठीक है जी, अब थीटा, ये जो एंगल थीटा होता है ना, इसको मापना है ना, तो इसको आर्क अपॉन रेडियस से भी दिया जाता है। ठीक है जी, किससे दिया जाता है? आर्क अपॉन रेडियस से भी ये एंगल हमारे को दिया जाता है। आगे बात करते हैं relation between system of measurement of angle. ठीक है जी, आप एक चीज हमेशा याद रखेंगे, क्या होता है वो, कि जो पाई रेडियन है ना, pi radian, pi radian is equal to 180 degrees. हमेशा याद रखेंगे क्या, पाई रेडियन, रेडियन को ना ऊपर सी से भी डिनोट करते हैं, इज इक्वल टू 180 डिग्रीज होता है हमेशा। ठीक है जी, pi radian is equal to 180 degree. तो यहां से अगर मैं पूछूं व्हाट इज 1 रेडियन, तो आप इधर फेंक दोगे इधर पाई को, 180 अपॉन पाई डिग्री हो जाएगा ये। तो अगर आपको पूछे कोई what is 1 radian equal to, आप बोल दोगे 180 upon pi. What if I ask you what is 1 degree equal to, तो आप बोल दोगे सर पाई अपॉन 180 रेडियन, क्योंकि ये इधर आ जाएगा 1 डिग्री। ठीक है जी, सिंपल सी बात है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। क्या एक लाइन हमेशा याद रखोगे आप, pi radian is equal to 180 degree, या फिर 1 radian is equal to 180 by pi, या फिर ये भी याद रखना है आपने 57 डिग्री 16 मिनट 22 सेकंड। एक रेडियन हमेशा याद रखोगे, एक रेडियन जो होता है ना हमेशा डिग्री से बड़ा होता है। ठीक है, हमेशा याद रखोगे रेडियन डिग्री से बड़ा होता है। कितना बड़ा होता है? 57 डिग्रीज 16 मिनट और 22 सेकंड। एक रेडियन की जो वैल्यू है ना, जब आप इसको सॉल्व करोगे 180 अपॉन पाई को तोड़ोगे, 180 अपॉन पाई, पाई आपको पता है 3.14 या फिर 22/7, किसी को भी तरीके आप खोल लो तो उसकी वैल्यू क्या आएगी, सत्ताईस, सत्तावन डिग्री 16 मिनट और 22 सेकंड। ठीक है जी, वेयर पाई इज 22/7 या फिर 3.14159। ठीक है जी, और 1 degree is equal to pi upon 180 radian, इसकी वैल्यू 0.01746 रेडियन। ठीक है जी, अब आती है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज या relationship between different sides and angles. ये आप सब लोगों को पता ही होगा, ठीक है। अगर ये मेरे पास एक ट्रायंगल है ए बी सी, ठीक है जी, ये मेरे पास हाइपोटेन्यूज है, राइट एंगल ट्रायंगल बनाया है, ये ट्रायंगल की बेस है नीचे, इसको बेस बोलते हैं, और ये परपेंडिकुलर है जिसपे 90 डिग्री बन रहा होता है ना जिस साइड पे, ठीक है, ये परपेंडिकुलर है, ये राइट एंगल ट्रायंगल बनाया है। तो हमारे पास सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज आती है, छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है, sine, cos, tan, cosecant, sec और कॉट, ठीक है। तो हमारी जो साइन थीटा की अगर मैं बात करूं, साइन थीटा के क्या रेशियो में टूटा हुआ है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो परपेंडिकुलर क्या है यहाँ, बीसी, ठीक है जी। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं परपेंडिकुलर क्या है हमारे पास, बी और सी है, तो इसको चेंज कर लेना, ठीक है। हाइपोटेन्यूज तो एसी लिया हुआ है ना, तो यहाँ बीसी कर लेना। परपेंडिकुलर ए बी, नहीं नहीं एक सेकंड, ये रेशो गलत ली हुई है, ठीक है, इसको सही कर लेना। परपेंडिकुलर बीसी अपॉन एसी, क्या BC upon AC, perpendicular upon hypotenuse, ठीक है जी। मैंने क्योंकि वहां सी लिया ना इसलिए। अब कॉस थीटा, कॉस थीटा क्या होता है, बेस, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। तो ये क्या है, A B upon A C, base A B upon A C, hypotenuse, ठीक है जी। उसके बाद tan theta, perpendicular upon base P by B, तो B C upon A B, B C upon A B, ठीक है जी। ऐसी अगर कोसीकेंट थीटा बात करूं तो वो साइन का उल्टा होता है, आप सब लोगों को पता है कोसीकेंट क्या होता है, वन बाय साइन थीटा होता है, ठीक है जी। आगे बात करते हैं, what is sec theta equal to. Secant theta की अगर बात करूं तो कॉस का उल्टा होता है, that is hypotenuse upon base. Hypotenuse क्या है, ए सी, और बेस क्या है, ए बी, ठीक है जी। और कॉट क्या होता है बेटे, base upon perpendicular, that is A B upon B C. And मैं उम्मीद करता हूं कि ये बेसिक चीजें आप सब लोगों को मालूम है, बट मेरा बताना फर्ज है क्योंकि हम लोग सारा कुछ बेसिक से कवर कर रहे हैं, ठीक है जी। अब एक और राइट एंगल ट्रायंगल मैं बना के देखता हूं, ठीक है, और आपको बताता हूं, आपसे पूछता हूं, ठीक है जी। सपोज करो बेटे this is two, this is three and this is five, this is right angle A B and C, ठीक है जी। आप मुझे बताइएगा what is sine theta equal to, नीचे कमेंट सेक्शन में, what is cos theta equal to, what is tan theta equal to, what is cot theta equal to, same sequence में आपने बताना है, what is cosecant theta equal to and what is sec theta equal to, ठीक है जी। आप लोगों ने ये सारी चीज मुझे बतानी है। This is the perpendicular and this is the base and this is the hypotenuse, ठीक है जी। चलिए आगे बात करते हैं। अब वो तो सारी बेसिक चीजें थी, ठीक है। अब बात करते हैं, हमारे पास तीन ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज बहुत फेमस फंडामेंटल है, जो क्या कहती है, sine square theta plus cos square theta is always equal to one, One plus tan square theta is equal to secant square theta, one plus cot square theta is equal to cosecant square theta. अब देखिए यहाँ से आप तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी पेपर के अंदर सॉल्व करते आए हैं, आइडेंटिटी यूज करते आए हैं, ठीक है। यहाँ से एक नई चीज मैं आपको बताता हूँ जो हमारे काम आएगी अगले लेक्चर के अंदर, क्योंकि मैं बिल्कुल कम से कम trigonometry के ही आप मान के चले बहुत सारे सेशन, पाँच से छह सेशन तो हमारे ट्रिगो के ही बन सकते हैं, ठीक है। अगर पढ़ना है तो प्लीज रिक्वेस्ट है अच्छे ढंग से पढ़ना, और जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब जरूर करना एंड शेयर जरूर करना, ठीक है। ये देखो अब आप लोगों ने ये चीज नहीं देखी होगी, secant square theta minus tan square theta is equal to one है, ठीक है। तो इस हिसाब से क्या मैं ये बोल सकता हूँ secant theta minus tan theta is equal to one upon secant theta plus tan theta? क्या आप ये बात बोल सकते हो? यस, मैं बोल सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये मैंने क्या करा है, इसको स्प्लिट कर दिया मैंने, इसको A square minus B square है ना, इसको लिख दिया A minus B into A plus B और इक्वल टू वन तो पड़ा ही है, अब इसको आर एच एस में फेंक दिया, तो ये बात बोल सकता हूं मैं, ठीक है जी। Same goes with this expression as well, इसको भी मैं क्या लिख सकता हूं, cosecant square theta minus cot square theta is equal to one है ना दोस्त, इसका भी, ठीक है, ये भी वन है, तो इसको भी मैं क्या लिख सकता हूं, cosecant theta minus cot theta is equal to one upon cosecant theta plus cot theta. तो ये आइडेंटिटी भी आप अपनी नोटबुक के अंदर नोट डाउन कर लेंगे, क्योंकि बहुत सारी चीजें इन आइडेंटिटीज से भी सॉल्व हमारी हो जाएँगी। देन आता है हमारा sign of trigonometric equations, sorry functions, ठीक है, कैसे, क्वाड्रेंट सिस्टम से। आप सब लोगों को पता है कि हमारे पास एंगल जो है वो चार क्वाड्रेंट में अंदर डिवाइड हो जाता है, ठीक है, first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant. First quadrant की अगर मैं बात करूँ तो कौन सा एंगल यहाँ लाई करते हैं, यहाँ एंगल वो लाई करते हैं जो इस रेंज में आते हैं, 90 माइनस थीटा की टर्म्स में जो एक्सप्रेस हो जाते हैं, ठीक है जी, 90 माइनस थीटा की टर्म्स में जो एक्सप्रेस हो जाते हैं, और 360 प्लस थीटा की टर्म्स में जो एक्सपेक्ट हो जाते हैं, ठीक है जी, 90 माइनस थीटा और 360 प्लस थीटा की टर्म्स में जो एक्सप्रेस हो जाते हैं उनको हम लोग फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर लिखते हैं। अच्छा, क्वाड्रेंट सिस्टम मूव करता है anti clockwise, first second third और फोर्थ, ये एंटी है ना, ऐसे घूम गए, एंटी क्लॉकवाइज मूव करता है, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज मूव करता है। अगर क्लॉकवाइज मूव कर रहे हो तो एंगल के आगे नेगेटिव लगा देना। अगर क्लॉकवाइज मूव करो, सपोज करो, सपोज करो बेटे आपने ना इधर से इधर एंगल में, इस एंगल के अंदर आप घूम गए 70 डिग्री के आसपास घूम गए यहाँ पे, ठीक है, यहाँ 70 घूम गए, तो थीटा पता क्या होगा, माइनस सत्तर डिग्री हो जाएगा, ठीक है। याद रखना है, आप इधर वाली साइड से अगर घूम रहे हो ना तो हमेशा नेगेटिव साइन आगे आ जाएगा, ये रूल हमेशा याद रखोगे, ठीक है जी। अब आगे बात करते हैं, इधर 90 माइनस थीटा और या 360 प्लस थीटा, ठीक है जी। यहां क्या होगा, 90 प्लस थीटा और 180 माइनस थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट के अंदर। यहां क्या होगा बेटे, 180 प्लस थीटा और 270 माइनस थीटा। यहाँ क्या होगा बेटे? 270 प्लस थीटा और 360 माइनस का थीटा। मतलब जितने भी एंगल्स हैं, अगर वो 90 माइनस थीटा 360 प्लस थीटा की टर्म्स में रिप्रेजेंट हो सकते हैं तो फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में आएँगे। सेकंड क्वाड्रेंट में 90 प्लस थीटा और 180 माइनस थीटा की टर्म्स में रिप्रेजेंट हो रहे हैं तो सेकंड क्वाड्रेंट में आएँगे। थर्ड में 180 प्लस थीटा और 270 माइनस थीटा की टर्म्स में आएँगे। और फोर्थ में 270 प्लस थीटा और 360 माइनस थीटा की टर्म्स में आएँगे। हमेशा याद रखोगे, आपने छोटी क्लासेस के अंदर भी पढ़ा होगा, फ़र्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर ऑल आर पॉजिटिव, सेकंड में साइन और कोसीकेंट पॉजिटिव, थर्ड में टैन और कॉट पॉजिटिव, और फोर्थ में कॉस और सेक पॉजिटिव। आप एक रट्टा भी मार सकते हो, ऐड शुगर टू कॉफी। क्या? ऐड शुगर टू कॉफी, ठीक है जी, ठीक है। ऐड शुगर टू कॉफी भी आप रट्टा मार सकते हो। कैसे? ऐड, ऐड से all, all are positive, sugar से एस, एस से साइन और कोसीकेंट पॉजिटिव, उसका उल्टा, ठीक है जी। टू टेन और उसका उल्टा कॉट पॉजिटिव, कॉफी से सी, स्टार्टिंग वर्ड देखना बस, कॉस और उसका उल्टा पॉजिटिव सीकेंट, ठीक है जी। अब हमेशा एक चीज याद रखेंगे क्या, कि 90 और 270 के केस में there is change in trigonometric function. 90 और 270 के केस में there is always change in trigonometric function, ठीक है जी। आप ये बात हमेशा याद रखेंगे, जैसे मैं आपको बता भी देता हूं, ठीक है। इसको इरेज कर रहा हूं, I hope you guys are noting down, ठीक है जी। सारी चीजें मैं इरेज कर देता हूं, आप ध्यान से बच्चे समझना कैसे। अगर मैं आपको बोल रहा हूं साइन 90 प्लस थीटा है, साइन 90 प्लस थीटा है। अब ये साइन 90 प्लस थीटा कैसे वर्क करेगा, मेरी बात ध्यान से सुनना। आप देखोगे क्वाड्रेंट में 90 प्लस थीटा कहाँ लाई करता है, सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है सर। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव है, हमेशा आगे वाला देखते हैं, साइन पॉजिटिव है, 90 प्लस थीटा में बिल्कुल पॉजिटिव लगेगा, यहाँ पे पॉजिटिव लगा देना। अब मैंने बोला 90 और 270 के केस में there is change in trigonometric ratio, तो चेंज हो जाएगा, साइन की जगह आ जाएगा कॉस, साइन की जगह क्या आ जाएगा कॉस, प्लस का कॉस थीटा आ जाएगा। ऐसी अगर मैं बात करूं कॉस 180 माइनस थीटा क्या है, अब 180 माइनस थीटा अगेन कहाँ आएगा, सेकंड क्वाड्रेंट में है, क्योंकि 90 प्लस थीटा और 180 माइनस थीटा कहाँ आता है, सेकंड क्वाड्रेंट में आता है, ठीक है जी। अब ये 180 माइनस थीटा यहाँ पे सेकंड क्वाड्रेंट में है, सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव, तो माइनस का साइन पहले लगा दो। 180 के केस में there is no change in trigonometric function, कहाँ कहाँ चेंज आता है, 90 और 270 के केस में, तो एज इट इज आ जाएगा कॉस, कॉस थीटा, ठीक है जी। ऐसे चीजें काम करती है। ऐसी अगर मैं बोलूं सीकेंट 360 प्लस थीटा है, तो 360 यहाँ पे आएगा, सीकेंट पॉजिटिव है तो पॉजिटिव का साइन लगा दूंगा। 360 के केस में देयर इज नो चेंज, तो प्लस सीकेंट थीटा आ जाएगा। ऐसे चीजें काम करती हैं, ठीक है जी। सीकेंट तो साइन की जगह क्या आता है बेटे, कॉस आता है, साइन चेंज होता है कॉस में, टैन चेंज होता है कॉट में, और आपका कोसीकेंट चेंज होता है सीकेंट में, ठीक है जी, और वाइसा वर्सा, ठीक है जी। चलिए आगे बात करते हैं। अब कुछ वैल्यूज हैं जो आपको याद होनी चाहिए, ये सारी वैल्यूज 90 तक आप याद कर लो, बाकी तो आप कन्वर्ट करके कर सकते हो, ठीक है जी। बीच बीच में आपको और वैल्यूज मैं याद कराऊंगा जब हम लोग अच्छे एडवांस क्वेश्चन में चलेंगे, जैसे 15 डिग्री होगी, ठीक है जी, 22.5 डिग्री होगी, ठीक है, 75 डिग्री हो गई, तो ये सारी वैल्यूज भी मैं आपको याद करवाता रहूंगा, ठीक है जी। 36 डिग्री होगी और 72 डिग्री होगी। साइन जीरो जीरो, साइन तीस वन बाई टू, साइन पैंतालीस वन बाई रूट टू, साठ root three by two, sine नब्बे वन, कॉस जीरो वन, उल्टा चल लिया करो बस। देखो साइन जीरो से नब्बे आए, ये उल्टा आ जाओगे, one root three by two, one by root two. हमेशा याद रखना एक एंगल जो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है जिसमें साइन और कॉस दोनों सेम है वो 45 होता है, one by root two, one by root two, फिर वन बाई टू इधर और फिर जीरो। देखो कॉस के केस में आप उल्टा चल रहे हो, ये आ गया ऐसे, ठीक है जी। टैन क्या होता है, zero, one by root three, one, root three not defined, N D infinity, ठीक है जी। कॉट में इसका उल्टा करते रहो टैन का, सीकेंड में कॉस का उल्टा करते रहो और कोसीकेंट में साइन का उल्टा करते रहो, ये वैल्यूज आ जाएंगी आपकी। 120, 135, 150, सारी वैल्यूज आप निकाल सकते हो। इसको 180 माइनस 60 कर दोगे, इसको 180 माइनस 45 कर दोगे, इसको 180 माइनस 30 कर दोगे। साइन 180, अगर साइन निकालनी है आपको साइन 135, तो 135 को क्या लिख सकते हो आप, 180 माइनस 45, साइन 180 माइनस 45, sine 180 minus theta is sine theta, sine 45 one by root two, ठीक है, पॉजिटिव होता है ना, सेकंड क्वाड्रेंट में है, साइन पॉजिटिव है। चलिए आप देखिए वही एक बार trigonometric ratios of allied angles देख सकते हैं, ठीक है। हमेशा याद एक चीज और रखना कि साइन के अंदर अगर माइनस थीटा आ जाए एंगल में, तो साइन क्या करता है बेटे, वॉमिट करता है, सॉरी वॉमिट करता है नेगेटिव साइन को, क्या करता है, वॉमिट, बाहर निकाल देता है मुंह से, तो ये है ना बाहर आ जाएगा, माइनस थीटा आ जाएगा, माइनस साइन थीटा। और whereas if I compare it with cos, cos क्या करता है, वॉमिट करता है, नेगेटिव साइन खा जाता है, cos of minus theta is cos theta. Same goes with tan, tan भी यही करता है बेटे, टेन ऑफ माइनस थीटा है ना, साइन की तरह काम करेगा, माइनस साइन बाहर निकाल देगा, वॉमिट आउट करता है, ठीक है। इनके रेसिप्रोकल भी सेम चीज करते हैं, तो sine minus theta minus sine theta करता है, cos of minus theta plus cos theta क्योंकि माइनस साइन खा जाता है, tan of minus theta minus बाहर फेंक देता है। अब sine one eighty minus ninety minus theta cos theta, ninety plus theta cos theta, क्योंकि ये 90 प्लस थीटा है ना, तब भी सेकंड क्वाड्रेंट में है तब भी पॉजिटिव है, और 90 के केस में change in trigonometric ratio, 180 sine theta, 180 plus theta, ये तो आप निकाल सकते हो इजीली, ठीक है। याद करना याद कर सकते हो, नहीं तो आप इजीली पेपर के अंदर भी इसको निकाल सकते हो, चार्ट को नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है जी। आगे बात करते हैं अब कुछ बेसिक आइडेंटिटीज और फॉर्मूले जो आपको याद होने चाहिए।
Sine A plus B, sine A plus B का पहले प्लस माइनस मैंने बीच में इकट्ठे ही कर दिए दो फॉर्मूले, ठीक है। साइन ए प्लस बी का formula sine A cos B plus cos A sine B, sine A minus B sine A cos B minus cos A sine B, ठीक है जी। तो प्लस के साथ बीच में प्लस आ जाएगा, माइनस के साथ बीच में माइनस आ जाएगा, ठीक है जी। कॉस ए प्लस बी मैंने पूरा कर दिया, ये ए प्लस बी में cos A plus B cos A cos B minus sine A sine B, जब प्लस है तो माइनस आएगा, याद रखना, ठीक है जी। Cos A plus cos B किसके, कॉस ए प्लस बी किसके बराबर है, cos A cos B minus sine A sine B, और माइनस के साथ प्लस आता है। कॉस ए माइनस बी क्या होगा, cos A cos B plus sine A sine B, ठीक है जी। फिर आता है टेन ए प्लस बी, ठीक है जी। टेन ए प्लस बी क्या होगा, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, क्या होगा मैं लिख देता हूं। टेन ए प्लस बी की अगर मैं बात करूं तो क्या होगा, tan A plus tan B one minus tan A tan B, ठीक है जी। और टेन ए माइनस बी की अगर मैं बात करूं तो फर्क पता क्या आएगा, यहां पे tan A minus tan B हो जाएगा और नीचे हो जाएगा one plus tan A tan B, one plus tan A into tan B, ठीक है जी, one plus tan A tan B हो जाएगा। Same goes with cot A plus B, तो cot A cot B minus one, plus के साथ माइनस वन ऊपर और नीचे cot B plus cot A, ठीक है जी। और माइनस के साथ cot A cot B plus one, नीचे प्लस वन आएगा यहां पे, प्लस के साथ माइनस ऊपर, ठीक है जी, cot A cot B plus minus one upon cot B plus cot A, और cot A minus B cot A cot B plus one upon cot B minus cot A, याद रखना cot B minus cot A है, ठीक है जी। आगे sine A plus B into sine A minus B, दोनों आइडेंटिटीज आपके फिंगर टिप्स पे होनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। Sine A plus B into sine A minus B, sine square A minus sine square B, ठीक है। इसको one minus cos square A लिख सकते हो, ये जो आइडेंटिटी है ये इसी से ही आई है, इसको one minus cos square A लिख दो, इसको one minus cos square B लिख दो, ये आ जाएगा cos square B minus cos square A, ठीक है जी। फिर cos A plus B into cos A minus B, same identity, cos square A minus sine square B हो जाएगी। इसको सेम आइडेंटिटी को चेंज कर सकते हो कैसे, one minus cos square, one minus sine square A लिख दो और one minus cos square B लिख दो, तो ये आ जाएगा cos square B minus sine square A, ठीक है। तो ये दोनों बड़ी इंपॉर्टेंट आइडेंटिटीज हैं, ठीक है। Sine A plus B into sine A minus B, sine square A minus sine square B, cos square B minus cos square A, cos A plus B into cos cos A minus B, cos square A minus sine square B is equal to cos square B minus sine square A. Tan A plus B plus C, tan A plus tan B plus tan C minus tan A tan B tan C upon one minus tan A tan B minus tan B tan C minus tan C tan A. Triple angle formula, three angle formula बोलते हैं इसको। Tan A plus B plus C, that is tan A plus tan B plus tan C minus tan A tan B tan C upon 1 minus tan A into tan B minus tan B into tan C minus tan C into tan A, ठीक है जी। फिर आता है sin A plus B plus C, ये भी triple angle formula है, sin A cos B cos C Cos A sine B cos C, cos A cos B sine C minus sine A sine B sine C. Very rarely used formula, याद करना है आप कर सकते हो, बाकी नोट्स के अंदर आप हैंडी रखिए। सेम फॉर्मूला ये भी है, ये भी वेरी रेयरली यूज्ड, नोट्स के अंदर आप हैंडी इसको रख सकते हैं, याद करने की अभी के लिए जरूरत इसकी नहीं है। चलिए बेटे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूला, ठीक है जी, ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूले। अब ये ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूले क्या है, ये बड़े इंपॉर्टेंट है भाई, इनको स्टार लगाना और बहुत जगह यूज होंगे, ठीक है। क्या है पहला, टू साइन ए कॉस बी, क्या है, टू साइन ए कॉस बी। पहला sine A plus B plus sine A minus B कर लेना है, ठीक है, यहाँ कर लेना प्लस साइन ए माइनस का बी, ठीक है जी। Two sine A cos B क्या होता है, sine A plus B plus sine A minus B, ठीक है जी। Two cos A sine B, sine A plus B minus sine A minus B, ठीक है जी। Two cos A cos B cos A plus B plus cos A minus B, two sine A sine B क्या होता है, cos A minus B minus cos A plus B. चारों फॉर्मूले बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। क्या, two sine A cos B sine A plus B plus sine A minus B, two cos A sine B sine A plus B minus sine A minus B, two cos A cos B cos A plus B plus cos A minus B, two sine A sine B cos A minus B minus cos A plus B, ठीक है जी। फिर sine C plus sine D, इसको बोलते हैं सी एन डी फॉर्मूले, ये भी बहुत ज्यादा जरूरी है। Sine C plus sine D, two sine C plus D by two into cos C minus D by two, sine C minus sine D, two cos C plus D by two into sine C minus D by two, ठीक है जी। फिर cos C plus cos D, two cos C plus D by two into cos C minus D by two, ये इंपॉर्टेंट है, बच्चे गलती करते हैं। Cos C minus cos D, two sine C plus D by two into sine D minus C by two, note please note D minus C by two है। अगर यहाँ C minus D by two कर रहे हो तो आगे माइनस का साइन लगा देना, ठीक है जी, इसीलिए मैंने यहाँ पे नोट लिखा हुआ है, ठीक है। तो cos C minus cos D किसके बराबर है, two sine C plus D by two into sine D minus C by two, ठीक है जी। अगर सी माइनस डी करते हो तो आगे माइनस का साइन लगा दीजिएगा। Then trigonometrical ratios of multiple angle formulas, ठीक है जी। अब ये मल्टीपल एंगल फॉर्मूलाज किस पे है, साइन टू थीटा का फॉर्मूला होता है two sine theta cos theta. फॉर्मूले आपको टिप्स पे याद होने चाहिए, विदाउट फॉर्मूले आप trigonometry टच भी नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो साइन टू थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, two sine theta cos theta is equal to two tan theta upon one plus tan square theta, ठीक है जी। कॉस टू थीटा के हमारे पास चार फॉर्मूले होते हैं। पहला formula cos square theta minus sine square theta, दूसरा formula two cos square theta minus one, तीसरा formula one minus two sine square theta and चौथा formula one minus tan square theta upon one plus tan square theta. ये चारों के चारों फॉर्मूले आपको अपने फिंगर टिप्स पे याद होने चाहिए। देन tan टू थीटा का फॉर्मूला tan की टर्म्स में two tan theta upon one minus tan square theta. Sine three theta का formula three sine theta minus four sine cube theta. Cos three theta का formula four cos cube theta minus three cos theta. Tan three theta ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई। tan थ्री थीटा जब भी आपको कोई भी सवाल में देखे ऑलवेज रिमेंबर क्वेश्चन के अंदर फॉर्मूले को खोलना होगा, इंपॉर्टेंट टिप दी है।
ठीक है, क्वेश्चन जब भी tan थीटा की टर्म्स में आए ना, हमेशा याद रखना tan थ्री थीटा की टर्म्स में आए तो हमेशा फॉर्मूला खोलना होगा। फॉर्मूला क्या कहता है, three tan theta minus tan cube theta upon one minus three tan square theta. अब साइन थीटा बाय टू, ठीक है, साइन थीटा बाय टू आप डायरेक्ट भी याद रख सकते हो, नहीं तो ये निकला कहाँ से, कॉस की टर्म्स में ही निकला है, ठीक है, क्योंकि आपको एक चीज पता है कि one minus cos square theta क्या होता है, या वन माइनस कॉस थीटा ही ले लो आप, ये सीधा ही ले लो, वन माइनस अगर आप कॉस थीटा लोगे, ठीक है, तो कॉस थीटा की टर्म्स को तो आप खोल सकते हो, कैसे, कॉस टू थीटा की जगह आप कॉस थीटा ले लो तो हाफ एंगल फॉर्मूला हो जाएगा, तो ये हो क्या जाएगा, one minus two sine square theta by two हो जाएगा ना, तो साइन की टर्म्स में आ जाएगा। या कॉस टू थीटा की जगह आप क्या ले सकते हो, कॉस थीटा लिया तो कॉस थीटा को आप इसकी टर्म्स में, ये कॉस टू थीटा था, अब थीटा होगा तो one minus two sine square theta by two हो जाएगा, यही चीज निकल के आएगी, ठीक है जी। फिर cos theta by two, again cos two theta का फॉर्मूला क्या है, two cos square theta minus one. अगर कॉस थीटा, कॉस थीटा होगा तो उसका रिलेशन क्या होगा, two cos square theta by two minus one. अब यही चीज निकल के आएगी, ठीक है। फिर tan थीटा बाय टू को one under root one minus cos theta by one plus cos theta भी लिख सकते हो, या मॉड के अंदर one minus cos theta upon sine theta, या फिर sine theta upon one plus cos theta. ये शॉर्ट ट्रिक है, याद रखनी है आपने, ठीक है जी। tan थीटा बाय टू को क्या लिख सकते हो, under root one minus cos theta upon one plus cos theta, modulus of one minus cos theta upon sine theta, mod of sine theta upon one plus cos theta, ठीक है जी। Under root one plus sine two A, mod of sine A plus cos A. अभी आपको मतलब समझ में आएगा ये मॉड का क्या है, क्योंकि ये क्वाड्रेंट सिस्टम पे बेस्ड है, जब हम सवाल करेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा। Under root one minus sine two A, क्योंकि ये वन को हम लोग चेंज कर देते हैं। एक दिखाऊं आपको एक्सप्रेशन कैसे आया ये, ये देखो वन प्लस साइन टू है ना, ये वन को लिख दे sine square A plus cos square A, sine two A को लिख दे two sine A cos A. तो ये देखो आइडेंटिटी बन गई, A square plus B square plus two A B, क्या बन गया, sine A plus cos A का होल स्क्वायर। अब बाहर प्लस माइनस तो आएगा ही, रूट चेंज होगा और ऊपर से क्वाड्रेंट चेंज हो जाएगा, एंगल पे डिपेंड करेगा ना, तो इसलिए मॉड के आगे मॉड लग गया आगे, sine A plus cos A, ठीक है, क्वाड्रेंट पे फर्क पड़ता है ना। चलिए देन एक कोई भी अगर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू अगर एक जनरल इक्वेशन है, दो मैक्सिमम मिनिमम पे एक सेपरेट पूरा टॉपिक है, एक डेढ़ घंटे का लेक्चर होगा उसके ऊपर मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू कैसे निकालते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की। तो अगर आपको ए साइन थीटा जनरली है, क्योंकि ये बहुत बेसिक है इसलिए आज बेसिक चीजें मैं आपको बता रहा हूँ, इसलिए वीडियो के थ्रू जा रही है। A sine theta plus B cos theta, अगर कोई ऐसा फंक्शन है, ठीक है, ऐसी इक्वेशन दी हुई है आपको, इसकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू देनी है, तो कैसे होगी, maximum value plus of under root A square plus B square और minimum value minus of under root A square plus B square. जैसे फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन आया two cos theta या two cos theta plus three sine theta आ गया, ठीक है जी। तो three sine theta plus two cos theta भी लिख सकते हो इसको, एक ही बात है, A cos theta plus B sine theta plus of under root A square, two का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन हो गया, तो क्या हो गया, प्लस ऑफ अंडर रूट तेरह हो गया और माइनस ऑफ अंडर रूट तेरह हो गया, ये मैक्सिमम ये मिनिमम, ठीक है, एक सेकंड के अंदर। चलिए उसके बाद, उसके बाद हम लोग बहुत चीज इंपॉर्टेंट देखने वाले हैं, कुछ इंपॉर्टेंट और यूजफुल कॉन्सेप्ट्स हमारे पास है। दैट इज पहला, tan theta is equal to cot theta minus cot two theta होता है। हमेशा एक्सप्रेशन को याद रखना बहुत जरूरी है। दूसरा एक्सप्रेशन ये भी बहुत जरूरी है, tan three theta is equal to tan theta minus tan sixty minus theta into tan sixty plus theta. हमेशा याद रखोगे एक्सप्रेशन को। एग्जाम्पल दूं, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक्सप्रेशन आ गया tan twenty into tan forty into tan eighty, ठीक है जी, ये आपको निकालना है, इसकी वैल्यू निकालनी है, क्वेश्चन आ गया। तो आप ध्यान से देखो, tan theta tan twenty theta twenty हो गया ना, tan sixty minus theta, sixty minus twenty forty, sixty plus theta है ना, सिक्सटी माइनस थीटा और ये सिक्सटी प्लस थीटा, थीटा क्या है ट्वेंटी है, किसके बराबर होता है tan थ्री थीटा के, थ्री टाइम्स थीटा कर दूंगा, थ्री टाइम्स कितना कर दूंगा twenty, three into twenty sixty हो गया, tan sixty, tan sixty is root three, ठीक है। ऐसे क्विकली हम लोग वैल्यूज निकाल सकते हैं, ठीक है। ऐसी tan A plus tan B, tan A plus B minus tan A minus tan B किसके बराबर है, tan A into tan B into tan A plus B. Very important, previous year question भी आ चुके हैं NDA और CDS दोनों के ऊपर, ठीक है, मैं आपको शो भी करूंगा प्रीवियस ईयर में। देन साइन के लिए भी एक्सप्रेशन होता है, सेम क्वेश्चन अगर साइन में होता, sine twenty, sine forty, sine eighty, बस उसमें साइन में क्या होता है, sine theta into sine sixty minus theta into sine sixty plus theta, उसमें वन बाय फोर आ जाता है आगे ना, one by four sine three theta, ठीक है, क्या आ जाता है one by four sine three theta आ जाता है। कॉस में भी वन बाय फोर आ जाता है, सेम रूल कॉस में भी लगता है, cos theta cos sixty minus theta into cos sixty plus theta किसके बराबर, one by four cos three theta के बराबर, ठीक है जी। आगे बात करते हैं। देन हमारे पास अगेन यूजफुल सीरीज है एपी, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन जब एंगल हो और जब ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में एंगल हो, ठीक है। जैसे अगर मैं आपको बोलूं साइन अल्फा, कुछ भी साइन की सीरीज जुड़ रही है जहां पे एंगल्स देखो एपी के अंदर है, ये ए हो गया, ये ए प्लस डी हो गया, A plus two D, A plus three D, ऐसे अरिथमेटिक प्रोग्रेशन बन रही है ना एपी सीक्वेंस सीरीज में, आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा, ठीक है, एपी बन रही है। तो एंगल्स के बीच जब एपी बन रही है और ये जुड़ता जा रहा है, क्या है ये जुड़ता जा रहा है एन टर्म्स, तो, तो इसका रिलेशन पता है प्लस में सारी सीरीज है, कैसे दिया जाता है, sine n beta by two upon sine beta by two Into sine of first angle या अल्फा ले लो plus n minus one upon two into beta. ठीक है जी, इस इस तरीके से आप लोग जो है आंसर दे सकते हैं। जब साइन की टर्म्स में है तो साइन में आएगा, जब कॉस की टर्म्स में तो यहाँ कॉस आएगा, यहाँ हमेशा साइन ही आएगा। ये तो हमेशा साइन ही रहेगा, सेकंड टर्म तो हमेशा साइन में ही रहेगी। फर्स्ट टर्म ये एपी का फॉर्मूला लगा, a plus n minus one into upon two into d, ठीक है जी, ये वही एपी का फॉर्मूला लगा है यहाँ पे सम ऑफ सीरीज का, ठीक है। तो यहाँ भी अगर एंगल जो है आपके एपी में है, alpha, alpha plus beta, alpha plus two beta, common difference पता क्या है इसके अंदर, बीटा है, इधर भी कॉमन डिफरेंस क्या है, बीटा है। तो अगर एंगल्स अगर एपी में है, इसके बहुत सारे सवाल मैं आपको कराऊँगा, ठीक है, तो डोंट वरी, आज तो सिर्फ मैं आपको एक्सप्रेशन लिखवा रहा हूँ सो that आपकी कॉपी के अंदर ये चीजें हैंडी हो, ठीक है। कल को आप ये ना बोलो सर लिखे कहाँ है यहाँ पे, तो इसीलिए आप नोट्स बना लीजिए। ये बेसिक प्री रिक्विजिट है, कोई कॉन्सेप्ट लर्निंग नहीं हुई है अभी, सिर्फ बेसिक प्री रिक्विजिट है, ठीक है। कॉन्सेप्ट लर्निंग तो जब हम क्वेश्चन करेंगे तभी आपको बेहतर समझ में आएगा इसमें। तो cos alpha plus cos alpha plus beta plus cos alpha plus two beta dash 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 to n terms अगर जा रहा है, जहाँ पे common difference between the angles is beta, तो ये कैसे दिया जाएगा, cos sine n beta by two upon sine beta by two into cos, यहाँ कॉस का है ना, यहाँ कॉस रहेगा, यहाँ हमेशा साइन ही रहेगा, इधर भी sine, cos alpha plus n minus one upon two into beta, ठीक है। ये तो एपी के लिए हो गया, ये जीपी के लिए है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के लिए, जब एंगल्स जो है वो एक ही कॉमन रेशियो है दोनों के बीच में, ठीक है जी। मल्टीप्लाई हो रहे alpha two alpha two square alpha, ठीक है ना, जैसे कॉस थीटा हो गया इंटू कॉस टू थीटा हो गया, फिर कॉस फोर थीटा हो गया इंटू कॉस एट थीटा हो गया इंटू कॉस सोलह थीटा हो गया, है ना। देख रहे हो आप, सबके बीच का एंगल डिवीजन करो जरा एंगल्स की, क्या आ रहा है, टू, यहां भी टू, यहां भी टू, यहां भी टू, कॉमन रेशियो कितनी आ रही है, टू आ रही है, आर टू आ रहा है, दिख रहा है। तो ये क्या है, जीपी के अंदर है, तो कैसे दिया जाएगा, इसका रिलेशन क्या है, साइन टू की power n alpha upon two की पावर एन साइन अल्फा, ठीक है जी, साइन टू की पावर एन इंटू अल्फा और टू की power n into sine alpha, into कर लेना, ठीक है जी। डायरेक्टली भी आप याद रख सकते हो, अगर अल्फा टू एन पाई है, ठीक है जी, तो आंसर वन है, अगर टू के प्लस वन इंटू पाई है तो माइनस वन है। खैर अगर आप इसको याद भी नहीं करोगे तो भी काम चल जाएगा, क्योंकि फॉर्मूला याद रखना है जो कहता है साइन टू की power n into alpha upon two की power n sine alpha, where alpha जो है वो एंगल है, ये रहा एंगल, और कॉमन रेशियो तो आपको दिख ही रही है, cos alpha cos two alpha cos two square alpha, फिर आगे डैश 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 कॉस टू की पावर एन अल्फा, दिख रहा है ना, cos theta cos two theta cos four theta, GP के अंदर है ये एंगल।
चलिए आगे बात करते हैं बेटे। अब एक एग्जाम्पल भी इस पे कर लेते हैं सेम, मैं आपको दिखा देता हूँ एग्जाम्पल। जैसे अगर मैं बात करूँ पिछले वाले एग्जाम्पल की या एपी की बात करूँ, अल्फा अल्फा प्लस बीटा, तो एक फिक्स्ड ले लेते हैं अल्फा, अल्फा ले लेता हूँ मैं 90, ठीक है जी, 90 ले लेता हूँ, ठीक है, साइन 90 ले लिया इधर, ठीक है, फिर साइन 90 प्लस बीटा ले लेते हैं, बीटा ले ले 15, 90 प्लस 15, ठीक है, प्लस, अब ऐसे लिखा नहीं होगा, यहाँ लिखा होगा साइन 105, समझ रहे हो मेरी बात, यहाँ 105 लिखा होगा, मैं तो आपको तोड़ के दिखा रहा हूँ। साइन 90 प्लस 30 होगा, ठीक है जी, फिर साइन 90 प्लस यहाँ पे 45 हो जाएगा, थ्री, थ्री बीटा हो गया, फिर साइन 90 प्लस 60 हो जाएगा। देख रहे हो आप? तो मतलब अगर आप इसको सॉल्व करोगे आपका क्वेश्चन पता कैसे आएगा, साइन 90 प्लस साइन 105, पाई की टर्म्स में भी आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। फिर साइन 120 <coughs> फाइन 135 प्लस साइन 150, दिख रहा है आपको? कॉमन डिफरेंस एंगल्स के बीच का क्या है, सेम है, दिख रहा है। ये पाई की टर्म्स में भी आ सकता है, N terms, common difference angles के बीच में सेम होना चाहिए, ठीक है जी। तो अब इसका क्या फॉर्मूला लगेगा, इसमें अल्फा ये रहा और बीटा क्या है 15 है, अल्फा 90 है और बीटा कितना है 15 है। और टर्म्स एन क्या होता है, नंबर ऑफ टर्म्स, एन क्या होता है, नंबर ऑफ टर्म्स, ठीक है जी। तो sine n beta by two formula, sine n beta by two upon sine beta by two, पंद्रह बटे दो करना पड़ेगा आपको, ठीक है। हो सकता है क्वेश्चन पेपर में आपको वैल्यू दी हो, ठीक है, साढ़े सात की, नहीं तो पंद्रह बटे दो आपको निकालना पड़ेगा हाफ एंगल फॉर्मूला से, जो आने वाली क्लासेस में आप सीख जाएँगे। Into cos into sine alpha plus n minus one by two into beta, ठीक है जी। तो इस तरीके से आप जो है अपना आंसर निकाल लेंगे। Same goes with this, this factor, ठीक है। जब जीपी के, जब कॉस के अंदर हो terms, cos alpha plus cos alpha plus beta, cos alpha plus two beta, dash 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 n terms तक, उसके लिए भी सेम जो आपका सोल्यूशन है, बट फर्क क्या आएगा, यहाँ पे कॉस आ जाएगा, वहाँ पे साइन है ना, यहाँ पे साइन है, यहाँ पे कॉस आ जाएगा। अल्फा क्या है 90, बीटा आपका 15 है, ठीक है जी। तो इसको आप वैल्यू डाल दोगे और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है जी। देन कंडीशनल trigonometric आइडेंटिटीज, अगर आपका a plus b plus c का सम 180 है, अगर आपका एंगल्स का sum a plus b plus c का sum a plus b plus c का सम 180 है, then sine two A plus sine two B plus sine two C, सीधा याद रखोगे four sine A sine B sine C, ठीक है जी, four times sine A sine B sine C.
<coughs> Cos two A plus cos two B plus cos two C minus one minus four cos A cos B cos C, ठीक है जी। Sine A plus sine B plus sine C, अगर A plus B plus sum C का सम पाई है तो four cos A by two into cos B by two into cos C by, हाँ, into cos C by two. Cos A plus cos B plus cos C, हाँ कॉस में लास्ट में चेंज होता है, वन प्लस फोर क्योंकि वन में है ना आगे, तो one plus four sine A by two sine B by two and sine C by two. Cos square A plus cos square B plus cos square C, one minus two cos A cos B cos C. फॉर्मूले याद रखने हैं ये। Tan A plus tan B plus tan C, ठीक है। अगर एंगल का sum A plus B plus C का सम 180 है, जैसे ए, ए 60 ले लो, बी भी 60 ले लो, सी भी 60 ले लो, टेन साठ root three plus root three plus root three किसके बराबर है, थ्री रूट थ्री के, और यहाँ पे root three into root three into root three वो भी किसके बराबर है, थ्री रूट थ्री के, ठीक है जी। फिर tan A by two into tan B by two plus tan B by two into tan C by two plus tan C by two into tan A by two किसके बराबर, हमेशा 1 के बराबर हो। क्लियर, सारी वैल्यूज आपको हमेशा याद होनी चाहिए। Then cot B cot C plus cot C cot A plus cot A cot B is equal to 1। Condition वही है, A plus B plus C का सम 180 होना चाहिए। Cot A by two cot B by two cot C by two cot A by two cot B by two cot C by two, जहां पे A plus B plus C का सम अब अगेन कितना होना चाहिए, 180 होना चाहिए, दैट इज पाई होना चाहिए, ठीक है जी। देन हम लोग बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के डोमेन और रेंज के बारे में और उनके पीरियड के बारे में। आपको मैं बता दूं सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन कैसे होते हैं, पीरियोडिक फंक्शन होते हैं। पीरियोडिसिटी का मतलब क्या है, रिपीट करते हैं अपनी वैल्यूज को। मैं अभी थोड़ा सा दिखा भी दूंगा आपको हिंट, ठीक है। साइन एक्स डोमेन क्या होता है बेटे, एक्स की वैल्यूज किसकी होती है, एक्स की वैल्यू। रेंज क्या होती है, वाई की वैल्यू। वाई अगर मैं लिख रहा हूं ये y is equal to sine x है, y is equal to cos x है, y is equal to tan x है, y is equal to cot x है, y is equal to secant x है और y is equal to cosecant x। ये y की वैल्यूज है, ठीक है। तो डोमेन क्या है, x, x तो अंदर कुछ भी हो सकता है, जितना मर्जी एंगल घुमा लो, एंगल तो कुछ भी हो सकता है, बट जो ऑल रियल नंबर्स आएगा, ऑल रियल नंबर्स, बट यहाँ जो रेंज है वो क्या होगी, माइनस वन से लेके वन के बीच में रहेगी। कॉस की रेंज भी हमेशा क्या रहती है, माइनस वन से लेके वन के बीच में रहेगी, ठीक है जी। ओके, tan x की बात करूं, all real numbers except two n minus two n plus one pi by two where n belongs to integers, ठीक है जी। <coughs> All real numbers tan x के लिए, ठीक है जी। Cot x all real numbers except n pi, n n belongs to integer. ये एन पाई पता क्यों कह रहा है, क्योंकि tan एन पाई हमेशा जीरो होता है। tan एन पाई कितना होता है बेटे, हमेशा जीरो होता है। ये आगे सीखो गया, tan एन पाई जीरो तो कॉट उसका उल्टा होता है, तो नॉट डिफाइंड हो जाएगी एन पाई पे ना वैल्यू, इसीलिए ये छोड़ रहे हैं, ठीक है। और tan आपको tan को क्यों छोड़ा two n plus one pi by two, because Alternate multiple, odd multiple, alternate odd multiple of cosecant cos theta is always zero, ठीक है। अगर मैं बात करूँ कॉस पाई बाय टू तो zero, cos three pi by two तो जीरो, तो cos five by five pi by two तो जीरो। तो odd multiple of pi by two हमेशा कॉस का क्या देता है, जीरो देता है। और आपको टैन पता क्या होता है, साइन बाय कॉस होता है, sine x by cos x होता है। अगर यही two n plus one pi by two होगा तो ये जीरो हो जाएगा, तो साइन एक्स अपॉन जीरो तो नॉट डिफाइंड आ जाएगा। तो इसलिए टैन एक्स के अंदर all real number except this value, ठीक है। कॉट एक्स के अंदर all real number except n pi, secant x के अंदर भी सेम, क्योंकि कॉस अगर जीरो होगा तो सीकेंट क्या हो जाएगा, वन बाई जीरो हो जाएगा, नॉट डिफाइंड, इसीलिए जीरो वाली वैल्यू को हमने क्या कर दिया, माइनस कर दिया आर में से। और कोसीकेंट के लिए आर माइनस कर दिया n pi, because sine n pi zero होता है, sine pi, sine two pi, sine three pi, sine four pi, sine five pi सारे जीरो होते हैं, तो इसलिए एन पाई वाली टर्म्स हमने where n belongs to integer हटा दी, ठीक है जी। और टैन कॉट दोनों का जो रेंज है वो ऑल रियल नंबर्स है। जो सीकेंट एक्स की रेंज है वो क्या है, माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन, यूनियन वन से लेके इन्फिनिटी तक। यूनियन मतलब होता है जोड़, साथ में मिला दिया इसको, ठीक है जी। बीच में की वैल्यू नहीं आएगी, माइनस वन से लेके वन तक नहीं आएगी कुछ भी वैल्यू, ये वैल्यू नहीं आएगी। इसको आप ऑल रियल नंबर ऐसे भी लिख सकते हो, all real number except minus one से लेके one. Same goes for this, इसको भी आप ऐसे लिख सकते हो, all real number except minus one से लेके वन। अब पीरियड इनका, साइन का पीरियड टू पाई, कॉस का पीरियड टू पाई, टैन का पीरियड पाई, फिर आपका कॉट एक्स का पीरियड भी पाई, फिर सीकेंट एक्स का पीरियड टू पाई और कोसीकेंट एक्स का पीरियड भी टू पाई। मैं आपको बता देता हूँ, साइन एक्स अगर मैं बात करूँ, फंक्शन आपका साइन एक्स है, साइन एक्स का ग्राफ मुझे पता है आप सब लोगों को आता होगा, कैसा ग्राफ होता है साइन एक्स का, ठीक है जी। अगर मैं ड्रॉ करूं, यहां एंगल डिफाइन कर दूं मैं, ठीक है जी, जीरो, यहां वैल्यूज डिफाइन कर दूं वाई एक्सिस पे, ठीक है जी, ये वाई, ये प्लस वन हो गई और ये माइनस वन हो गई, ठीक है जी। तो साइन का ग्राफ कैसे जाएगा, ऐसे जाता है साइन का ग्राफ, ठीक है। आप देखना बेटे जरा, अगर ये वैल्यू वन है तो ये क्या है, pi by two, pi zero है तो sine pi, three pi by two तो माइनस वन, और फिर टू पाई। अब देखो टू पाई के बाद ना, टू पाई के बाद आप क्या नोटिस कर पा रहे होंगे, ये टू पाई यहां पे खत्म हो गया ना। अब देख दोबारा से वेव आ रही है सेम, यहां से यहां तक वैल्यू सेम है, ये देख ये और ये सेम ग्राफ है, फिर आगे भी यहां पे भी ग्राफ सेम हो जाएगा ना। तो मतलब after every two pi sine is repeating its value, after every two pi sine is repeating its value. तो पीरियड, पीरियड क्या हुआ इसका, टू पाई हुआ।
Because periodic function ऐसे फंक्शन होते हैं जब f of x plus t मैं करूँ ना, कुछ पीरियड जोड़ दूं तो हमेशा मुझे एफ ऑफ एक्स ही मिले, ठीक है, where t is the period, where t is the period, ऐसे फंक्शन होते हैं, ठीक है। So we are done for today, ठीक है। एंड आई वांट कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस लेक्चर को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और अगर अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सारे बेसिक आई होप आप सब लोगों के एक बार क्विकली रिवाइज हुए होंगे, क्योंकि नेक्स्ट सेशन के अंदर हम लोग बहुत बेहतरीन तरीके से सवालों के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, बेसिक क्वेश्चन के ऊपर। उससे आपकी और कंसेप्ट क्लैरिटी क्लियर होगी। And I hope you enjoyed the session for today. Please like this video and share करें। अगर कोई डाउट आता है नीचे कमेंट सेक्शन में अंदर मुझे बताइएगा। एंड नेक्स्ट वीडियो के अंदर I will be making a Telegram group as well, ठीक है, उसका लिंक भी आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद।